हेलो फ्रेंड्स, आज आप ये जो स्क्रीन पर केक देख रहे हैं ना, आप घर पर बिल्कुल ऐसा ही केक बना सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको 100 ग्राम बटर लेना है। आप बटर की जगह रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। मैंने आधा आधा दोनों लिया है 50 ग्राम बटर 50 ग्राम रिफाइंड ऑयल। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम 200 ग्राम मिल्क मेड डालेंगे और फिर इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे कम से कम एक मिनट तक। अच्छे से मिक्स करेंगे इसको। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा उसके बाद हम इसमें मैदा, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। मैदा हम 200 ग्राम लेंगे, बेकिंग पाउडर हम वन एंड हाफ़ टीएसपी लेंगे और बेकिंग सोडा हम टीएसपी लेंगे, हाफ़ टीएसपी डालेंगे बेकिंग सोडा और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। जब तक ये अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता बिल्कुल ऐसे ही मिक्स करते रहेंगे और एक ही डायरेक्शन में मिक्स करेंगे, बिल्कुल इस तरीके से। और मैं ये मैंगो फ्लेवर का केक बना रही हूँ, तो मैंने मैंगो की प्यूरी बनाकर रखी है। अभी हम इसमें मैंगो की प्यूरी ऐड करेंगे, जितनी हमें ज़रूरत होगी उतनी ही डालेंगे। पहले मिक्स करके देखते हैं कितनी ज़रूरत है। फाइव एम एल हम विनेगर ऐड करेंगे इसमें और विनेगर ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और मैंने पहले से ही मोल को डस्ट करके रखा है और मैं इसको मोल में ट्रांसफ़र करेंगे अपने बैटर को। और इसमें हम टूटी फ्रूटी भी ऐड कर देते हैं, क्योंकि मैं घर के लिए बना रही हूँ तो मैंने टूटी फ्रूटी डाल दिया है। अब इसके ऊपर से थोड़ा सा बैटर और डाल देते हैं। ऊपर से भी थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डाल के हम इसको थोड़ा सा टैप टैप करेंगे, जिससे ये मिक्सचर सभी जगह अच्छे से फैल जाए। और हम इसको फ्री हीट कढ़ाई में बेक होने के लिए रख देते हैं। और गैस को हमें मीडियम लो फ्लेम पर रखना है। कम से कम आधा घंटे तक हमें इसको चेक नहीं करना है। आधा घंटे के बाद हमें ये चेक करके देखना है। अगर हमारा केक बेक हो गया होगा तो ठीक है, अगर नहीं हुआ है तो हम इसको थोड़ी देर और बेक होने देंगे। देखते हैं, हमारी स्टिक बिल्कुल सूखी आई है, इसमें कुछ भी नहीं आया है, तो इसका मतलब केक बेक हो चुका है। अभी हम इसको थोड़ी देर के लिए रख देते हैं और ठंडा होने के बाद इसको निकालते हैं। देखिए बिल्कुल कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है हमारा केक। स्पॉन्जी लग रहा है ना, देखो।